हेलो फ्रेंड्स, वी ए कंस्रक्शन में आपका स्वागत है आज मैं आपके लेके आया हूँ 3BH के लग्जियस फ्रेट और मेट्रो से सिर्फ 500 मिटर की दूरी पे जे हाँ 500 मिटर की दूरी पे आईए मैं आपको फ्लैट का डिस्क्रिप्शन देता हूँ और पूरे फ्लैट का प्रॉपर व्यू दिखाता हूँ आए अभी जहां हम खड़े हैं ये है फ्लैट का लिविंग एरिया जो प्रॉपर्टी की सबसे में जान होती है आप देख सकते हैं यहां पे हमने प्रॉपर स्पेशल बढ़िया वाल पेपर विद ग्लास वर्ग जी हाँ आप देख सकते हैं इधर भी और उदर प्रॉपर ग्लास वर्ग विद बॉल पेपर करवाया है इसी के साथ अगर आप स्पेश की बात करें तो एक ह्यूज स्पेश आपको लिविंग एरिया में मिलता है जो की बहुत कम देखने को पाया जाता है यहाँ पर आपको प्रॉपर स्पेश मिलेगा आपका सोफा अगर आप देखें तो यहाँ प्रॉपर अल टाइप सोफा आप यहाँ रख सकते हैं प्लस यहाँ आपका सेंटर टेबल रख सकते हैं उसके इलावा भी यहाँ इतना स्पेश है कि आप यहाँ पर सेंटर टेबल के बाद काउच भी लगा सकते हैं तो भी आपके पास बहुत स्पेश है इसी के साथ साथ इसमें हम आपको दे रहे हैं LCD पैनल आप देख सकते हैं लगजरी LCD पैनल प्रॉपर वाल टू वाल इसी लगजरी पैनल में आपको प्रॉपर स्टोरेज मिलती है जो आप अपना समान यहाँ पर स्टोर कर सकते हैं आप देखिए इसी में आपको हम अगर आप देखें तो हैवी फॉल सीलिंग जी हाँ proper heavy fall ceiling आपको दी जा रही है सारा lightning के साथ इसी में अगर आप देखें तो fan with jumer ये include है इसी के साथ कोई extra charges नहीं है इसी के साथ आपको इसमें split AC की inbuilt fitting दी जा रही है ताकि आपको किसी भी तरह की कोई problem ना हो यहाँ पे आपको एक toilet दिया गया है जो common toilet है जो आपके living area के साथ attached है आईए मैं आपको आपका common washroom दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं कितना spacious washroom है यहाँ पे आप देखेंगे तो wall hanging seat का provision दिया गया है प्लस आप सारा sanitary fittings देखेंगे तो सब एकदम A1 quality का है और space देखेंगे तो बहुत spacious washroom है यह अगर आप देखें tile work tile work एकदम excellent और premium quality का work कराया गया है आप चाहें wall tiles देख लीजिए उसके इलावा आप चाहें flooring tiles देखें कहीं पे किसी तरह का कोई भी compromise नहीं है आईए अब मैं आपको kitchen में ले चलता हूँ हर घर की सबसे बड़ी जान kitchen है और आप देख सकते हैं यहां kitchen अगर हम kitchen के space की बात करें तो यहां पे इतना space है कि दो से तीन ladies आराम से खड़े होके कोई भी work कर सकती है suppose कि इस दिए आपके घर में guest आए हैं तो guest आएंगे तो काम भी जादा होगा तो यहां पे कोई होच पोच करने की ज़रत नहीं है बहुत space है work के लिए अगर आप देखें तो kitchen में भी हमने जो tile work करवाया है आप देखें बहुत ही fine quality का tile work है tile work के साथ साथ अगर आप kitchen top देखें वो भी even quality का है इसके साथ सबसे बड़ी problem kitchens में ladies को क्या आती है storage space यह आपकी proper modular kitchen है तो storage space के लिए आप बिल्कुल problem में मत आईए अगर आप देखें तो storage space इतना है कि कहीं भी आपको किसी तरह की full problem face नहीं करनी पड़ेगी अगर आप देखें cutlery से लेके kitchen के आपके जितने भी बड़े utensils हैं आप वो अराम से store कर सकते हैं यहाँ पर इतना space है कि आपको किसी भी तरह की कोई problem face नहीं करनी पड़ेगी अगर आप देखें नीचे ही नहीं इसके इलावा उपर भी आपको proper space दिया गया है आप देख सकते हैं यहाँ इतना space है कि आपको किसी तरह की problem face करने की जरुरत नहीं है इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक luxury cabinet प्रोवाइड करिया गया है अगर आप इस cabinet को देखेंगे तो देखें यह कितना spacious है यह देखिए यहाँ पर आप अपनी किसी भी तरह के storage कर सकते हैं आपको एक चीज और है जो बता रहे है chimney इसमें आपको branded chimney in build दी गई है उसके साथ साथ hob भी है आप देख सकते हैं electronic hob इसमें proper fit किया गया है तो जो इस kitchen को और जादा शानदार बना रहा है अगर आप देखें तो kitchen में भी proper fall ceiling का बहुत अच्छा work करवाया गया है उसके साथ साथ lightning work भी यहाँ पे बहुत खूबसूरत दिया गया है last में एक चीज और space यह proper आपको double door fridge के लिए यहाँ पे space दिया गया है जिसके लिए आपको कोई problem face करने की ज़रत नहीं है आईए इसके बाद मैं आपको rooms की तरफ ले चलता हूँ यह हमारा entry gate जैसे ही हम entry gate से enter होते हैं तो left side को हमारा first bedroom है आईए मैं आपको दिखाता हूँ first bedroom जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आप proper fall ceiling work करवाया गया है उसके साथ साथ customized wallpaper यहाँ पे आपको provide किया जा रहा है इसके इलावा यहाँ पे भी आपको आप देखेंगे इस bedroom में भी proper split AC की fitting दी गई है यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एक 6 by 6 का king side bed लगा हुआ है उसके बाद भी हमारे पास कितना space available है यहाँ पे आपको एक wardrobe आप size भी देख सकते हैं इसके साथ inbuilt दी गई है huge size no problem for any storage इसी के साथ साथ हम आपको इसमें LCD panel भी दे रहे हैं आप देख सकते हैं excellent quality और proper storage हर LCD panel में आपको storage special मिलेगी मिलेगी इसके इलावा आपको जो fan आप देख रहे हैं यह भी इसके साथ complimentary है हर bedroom में आपको एक fan मिलेगा आईए मैं आपको इसके second bedroom की तरफ ले चलता हूँ entry करने से पहले आप देख सकते हैं कि super fine quality का सारा wooden work यहां करवाया गया है यह आपने हम देखा था हमारा common toilet इसी के साथ हमारा second bedroom प्लस यह third bedroom आईए इस third bedroom से पहले हम आपको second bedroom की सारा view दिखा दे यह हमारा second bedroom है जैसा कि आपने देखा first bedroom की तरह यहां पे भी आपको customized wallpaper दिया जा रहा है इसके इलावा आप देखेंगे हर bedroom में proper proper fall ceiling का बहुत heavy work करवाया गया है इसके साथ ही आप देखेंगे इस bedroom में भी हम आपको LCD panel प्रोवाइड करवा रहे हैं आप देख सकते हैं proper big LCD panel है यहां पे भी तो आप यहां पे भी किसी भी तरह की storage आपका कर सकते हैं इसके इलावा इस bedroom में भी आपको एक almira का provision दिया गया है आप चेक कर सकते हैं यहां पे भी आपके पास proper storage की facility है तो कहीं पे भी किसी तरह का कोई compromise नहीं है जैसा कि मैंने आपको वहाँ बताया था space आप इस bedroom में भी देखेंगे उसी की तरह proper हमारे पास बहुत space है बेड लगने के बाद भी आप बेड लगने के बाद सबसे बड़ी problem क्या होती है कि हमारे पास walking space नहीं है जैसा कि आप देख सकते हैं यहां proper walking space है और आप इसके साथ ही देखेंगे balcony यह आपका जो बेड रूम है balcony attached बेड रूम है आईए मैं आपको इसकी balcony दिखा देता हूँ यह प्रॉपर इसकी बड़ी balcony है इस balcony में भी हमने पूरा का पूरा tile work करवाया है ताकि आपको किसी भी तरह की future में कोई problem ना हो यहां पे इसका पूरा आपका washing area दिया है टैब है switch है हर चीज आपको यहीं पे मिल रही है तो आपको किसी भी तरह की इसमें भी कोई problem नहीं होगी steel railing glass work आप देख सकते हैं सब चीज even quality का है आईए इसके बाद हम आपको third bedroom की तरफ ले चले second bedroom के बिलकुल adjoining हमारा third bedroom है आईए मैं आपको third bedroom दिखाता हूँ यह हमारा master bedroom है यहां अगर आप देखेंगे तो आपका जो tile work है वो पूरा wood look में दिया गया है जो की glossy tiles हैं और इस room को और ज़्यादा खुबसूरत बना रहे हैं हर room की तरह यहां पे भी आप देखेंगे तो proper heavy fall ceiling work यहां पे भी दिया गया है fan इसमें including है इसके इलावा अगर आप देखें storage के साथ-साथ यहां पे आपको dressing table भी provide करी गई है almira तो है ही है plus dressing table भी इसमें include है आप देख सकते हैं और उसके बाद almira का space आपके bed के दोनों तरफ आप देखें तो यहां पे भी और इसके इलावा अगर हम देखें तो यहां पे भी आपको proper storage space दी गई है तो जैसा कि आपने देखा कि हमारे तीनों bedroom में आपको proper storage की जगा मिल रही है जो हर जगा नहीं provide होता होता क्या है कि हर जगा कहीं पे आपको एक room में almira मल गई कहीं यहां दो में मिल गई यहां ऐसा नहीं है यहां आपको तीनों bedroom में आपका proper storage की facility दी गई है इसके साथ साथ आप देखेंगे attached washroom master bedroom के साथ आप देख सकते हैं कि हम आपको attached washroom दे रहे है यहां पे भी आप देख सकते हैं कि proper wall hanging seat दी गई है इसके इलावा sanitary work proper बहुत अच्छा है साथ साथ आप tile work भी देख सकते हैं सब चीज premium quality का use की गई है यहां किसी भी तरह की कोई compromise नहीं है अगर आप handle work भी देखें तो यह नहीं है कि handle से compromise किया हो किसी चीज से आपको 1% भी compromise नहीं मिलेगा जैसा कि आपने देखा हमारे दोनों bedrooms और drawing room में LCD panel इसी तरह इस room में भी आपको LCD panel प्रोवाइड किया गया है और proper huge LCD panel है यह नहीं है कि LCD panel के नाम पे एक board लगा दिया और हमने आपको कह दिया LCD panel आप देख सकते हैं proper LCD panel का work किया गया है, storage दी गई है हर चीज का proper ध्यान दिया गया है जो जो एक घर में required होता है इस room में भी आपको proper ventilation मिलती है आप देख सकते हैं यहां पे आपको यहां हम आपको इस window के साथ-साथ देखें window AC का provision दे रहे हैं यहां आप अपना window AC install करवा सकते हैं इसके साथ-साथ इस flat में हम आपको car parking और lift का provision भी दे रहे हैं आज कल सबसे एक necessity चीज हो गई है आप घर तो ले लेते हैं घर लेने के बाद सबसे बड़ी problem क्या होती है car कहां लगाएं तो उस चीज के बारे में आपको सोचने की कोई ज़ुरत नहीं है यहां पे आपको एक huge car space प्रोवाइड किया जा रहा है तो उस चीज के लिए भी आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाईए तो जिसे कहते हैं न कि luxury यहां पे आपको exact वो ही feeling आने वाली है luxury की यह है हमारा 90 गज का 3BH के flat front facing अगर आपको यह flat अच्छा लगा हो तो please दिये हुए numbers पे call कीजिए और आईए हम आपको इसके इलावा और भी बहुत options दिखा सकते हैं तो आप आईए हम आपको जिस तरह की आपको range है जिस तरह का आपको requirement है आपकी requirement के हिसाब से चीज देते हैं यही नहीं इस पूरी property में आपको 90% तक loan facility available कराई जा रही है हां जी 90% आपको सिर्फ 10% payment करना है rest of the amount total bank से आपका loan हो जाएगा करना है झाई है झाई है झाई है मैं झाई है